अगर आप भी लक्ष्मी जी की कृपा पाना चाहते हैं तो मैं आपको जो बताने जा रही हूँ उसे शुक्रवार को करें। इससे आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। साथ ही साथ माता लक्ष्मी आपके घर पर अखंड वास करेंगी। हर शुक्रवार के दिन गाय को ताज़ी रोटी खिलाएं। ऐसा करने से माँ की कृपा आप पर बनी रहती है। शुक्रवार के दिन उस जगह जाएं जहां पर मोर नाचा करते हैं। वहां की मिट्टी लाकर एक लाल रंग के कपड़े में बांधकर पवित्र जगह में रख दें। उसकी रोज पूजा करें। घर में स्वच्छता का ध्यान रखें। इसके बाद माता लक्ष्मी ज़रूर प्रसन्न होंगी। साथ ही कभी-कभी शाम के समय घर में झाड़ू ना लगाएं, इससे लक्ष्मी बाहर चली जाती हैं। घर पर ऐसे पेड़ की टहनी लाकर लाएं जिसमें चमगादड़ बैठते हों और ऐसी जगह पर रखें जहां पर उसे कोई देख ना पाए। माता लक्ष्मी की विधि विधान के साथ पूजा करें। बाद में दक्षिणावर्ती शंख में चावल के दाने और लाल गुलाब की पंखुड़ी डालें। इससे धन लाभ का योग बनता है। शुक्रवार के दिन किसी गरीब या जरूरतमंद व्यक्ति को सफ़ेद चीज जैसे कि आटा, चावल या सफ़ेद रंग के कपड़ों का दान करें। इससे माता की कृपा आप पर बनी रहती है। शुक्रवार के दिन 11 छोटे आकार के नारियल लेकर एक पीले कपड़े में बांधकर किचन में ईस्ट डायरेक्शन में रख दें। ऐसा करने से आपके घर पर कभी भी अन्न धन की कमी नहीं होगी। शुक्रवार को आप अपनी राशि के हिसाब से भी उपाय कर सकते हैं। आपको शुक्रवार का फल जरूर मिलेगा। जानिए अपनी राशि के मुताबिक आपको क्या करना है। मेष राशि के लोग, आप लोग जरूरतमंदों को निराश करके न लौटाएं और तीर्थ यात्रा करें। तीर्थ यात्रा के लिए दूसरों की मदद करें। काम शुरू करने से पहले नाक साफ करें। गुरु, साधु और पीपल की पूजा करें। पीले फूल वाले पौधे लगाएं। वृषभ राशि वाले लोग 40 इयर्स से पहले अपना मकान ना बनवाएं और दक्षिण दिशा वाले मकान में रहने से बचना चाहिए। चांदी का टुकड़ा हमेशा अपने पास रखें और सैटरडे के दिन व्रत रखें। मिथुन राशि वाले लोग तंदूर की मीठी रोटी बनाकर गरीबों को खिलाएं। किसी से मुफ्त का सामान ना लें। बड़े भाई की बात सुनें और मानें। सुबह शहद का सेवन करें। हनुमान जी को सिंदूर और चोला चढ़ाएं। बड़ों की सेवा करें। कर्क राशि के लोग माता से चांदी चावल लेकर अपने पास रखें। दुर्गा का पाठ करें। कन्यादान में सामान दें। धार्मिक काम को हमेशा करते रहें। तीर्थ स्थान की यात्रा करने से किसी को भी रोके नहीं। यदि आप डॉक्टर हैं तो रोगियों को मुफ्त में थोड़ी दवा भी दें। धर्म स्थान में नंगे पैर जाएं और सार्वजनिक तौर से पानी पिलाएं। माता की सलाह का पालन करें। सिंह राशि के लोग अखरोट और नारियल धर्म स्थान में दें। जिन लोगों के हाथ पैर नहीं हैं उनकी मदद करें। कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा सच बोलें, किसी का बुरा ना करें। अपने ब्रदर इन लॉ यानी कि साले दामाद और भांजे की सेवा करें। मीठा खाकर ही कोई शुभ काम शुरू करें।
कन्या राशि वाले लोग बैड वर्ड्स ना बोलें, ना ही गुस्सा करें। दुर्गा सप्तशती का पाठ कर छोटी बच्चियों से आशीर्वाद लें। चांदी का छल्ला धारण करें और ब्राउन कलर के डॉग को ना पालें। तुला राशि वाले लोग वाइफ हमेशा टीका लगाए रखें और परम पिता पर आस्था रखें। माता पिता की आज्ञा से शादी करें। परिवार की कोई भी फीमेल नंगे पैर ना चलें। तवा, चिमटा, चकला और बेलन मंदिर में या किसी भी धर्म स्थान में दान करें। वृश्चिक राशि वाले लोग तामसिक भोजन छोड़ दें और मछलियों को कैद से मुक्त करें। अगर आपके घर में हो तो माता का पूजन करें और 12 साल से छोटी बच्चियों को आशीर्वाद दें। बेल्ट का प्रयोग ना करें। धनु राशि वाले लोग किसी से कोई चीज़ फ्री में ना लें। लाल रंग का रुमाल हमेशा साथ रखें। साधु संत माँ गुरु की सेवा करें। अच्छा बिहेवियर रखें, किसी से बदतमीजी से ना बोलें और वैदिक नियमों का पालन करें। मीठी रोटी गाय को खिलाएं। मकर राशि वाले लोग झूठ नहीं बोलें। घर में किसी हिस्से में अंधेरा ना रखें। ईस्ट डायरेक्शन वाले मकान में रहने की कोशिश करें। अखरोट धर्म स्थान में चढ़ाएं और थोड़ा बहुत घर में लाकर रखें। पराई स्त्री पर नजर ना डालें। भैंस कौए मजदूरों को भोजन कराएं। कुंभ राशि वाले लोग घी का चिराग रोज जलाएं। शुक्रवार का फास्ट रखें। कपड़ों में इत्र का प्रयोग करें। साफ कपड़े पहनें। नया जूता चप्पल आप ज़रूर जनवरी में ना खरीदें। झूठी गवाही ना दें। धोखाधड़ी ना करें और घर में मनी प्लांट लगाएं। मीन राशि के लोग किसी से मदद स्वीकार ना करें अनलेस एंड अनटिल ज़रूरत ना हो। अपने भाग्य पे विश्वास करें। आपको धर्म स्थान में जाकर पूजा करनी है। संतों की सेवा के साथ साथ किसी भी धर्म स्थान की सफाई करें और किसी भी मुसीबत में फंसने पर अपनी किसी आसपास की फीमेल से सलाह लें, प्रॉब्लम सॉल्व होगी।